भारतिय सेना ने जम्मू कश्मीर में कुपवाड़ा के केरान सेक्टर में सीमा पर हुए एक और गुस्पैट के प्रयास को किया नाकाम, पाक ने फिर से किया युद्विराम का उलंगन, शुक्रवार की रात को भी पाकिस्तान ने भारतिय सीमा रेखा पर पुंच में मेंडर और हमेरपुर्ण शेत्र में युद्विराम का उलंगन करते वे गोली बारी की थी। जम्मू कश्मीर के किष्टवाड में सामान इस्तिती लोटाने के लिए सरकार कर रही है प्रयास, उपमुक्य मंत्री के निर्तरतों में मंत्रियों के एक दलने सभी समुदायों के स्था मंत्राले ने लापता फाइलों की जांच के लिए किया कमेटी का गठन, विपक्ष ने मामले को गंभीरता से इन्नाय लेने का लगाया हारोब। जिले में गंगा नदी में नौका के डूबने से किशोर की मौत, दो पुरुष तता दो महिला लापता, नौका में 24 लोग थे सवार। ब्रिटेन की मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने ब्रिटेन की राजकुमारी डायना और उनके पुरुष मित्र डोडील फायाद की 1907 में में कारदुरुगटना में हुई मौत से जुड़े तत्यों को एक बार फिर से जांच करने का किया फैसला। ब्रिटिश पुलिस ने बदाया कि उन्हें राजकुमारी डायना और फायाद की मौत से जुड़े कुछ नए तत्यों का पता चला है जिसकी वे जांच करना चाहती है। पुलिस की इस नए जाज की प्रिक्रापर शाही परिवार ने कोई टिपणी नहीं की है। अफगानिस्तान में तालिबान द्वारा किये गए हमलों में करीब 17 लोगों की मारे जाने की खबर। पश्मी हराक प्रांथ के कारह जिले में आतंगवादियों ने राध सड़क के किनारे स्तित श्र्मिकों के एकक्षिभीर पर हमला किया जिसमें 9 श्र्मिक बारे गए वोई हेलमन्ट प्रांत में सडक के किनारे हुए वो विस्पोर्ट में पांच नागरिकों के मारे जाने की खबर इराग के सबसे बड़े बंदरगा उम्स कासर में विशन विस्पोर्ट होने की खबर अभी तक विस्पोर्ट के कारणों का पता नहीं चला गौर्टलवे किस बंदरगा पर मुख्य रूप से आयतित सामात था भारी मशीनरी उतारी जाती है